Welcome back everyone, welcome to civil services study. UPPSC की टेस्ट सीरीज चल रही थी, 144 टेस्ट कंप्लीट हो गए थे। यह है टेस्ट नंबर 145, इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने कहा राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है? K M Munshi, V N Rao, K M Nambiar या फिर हृदयनाथ कुंजरू। किसने कहा था बताइए? राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है, हृदयनाथ कुंजरू ने कहा था। किसने कहा था? Option number D, Hridaynath Kunzru. तो हृदयनाथ कुंजरू ने कहा था राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधानसभा चुनाव में निम्नलिखित में से किस राज्य में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं किया? बिहार में प्राप्त किया था, उड़ीसा में प्राप्त किया था, मद्रास में प्राप्त किया था, लेकिन बंगाल में प्राप्त नहीं किया था। तो भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत चुनाव उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस में हुआ था और इन चुनावों में कांग्रेस को पांच प्रांतों में पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ, परंतु बंगाल में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत नहीं मिला। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। भारत की संविधान सभा का गठन किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों के अंतर्गत, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के अंतर्गत या फिर माउंटबेटन योजना के अंतर्गत। इन चारों को कालानुक्रम भी सजाने के लिए पूछ लिया जाता है। इसका उत्तर है कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो भारत की संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत किया गया। कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को दिल्ली पहुंचा तथा अपनी योजना 16 मई 1946 को प्रकाशित की उसने। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार से हटा दिया गया? पहले फंडामेंटल राइट्स था ना, अब ये लीगल राइट है। तो ये हुआ था 44 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1978 और बयालीसवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1946 जो है, 1976 जो है, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है। बहुत सारी चीज़ें इसमें हुई। तो संसद ने चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा संपत्ति के अधिकार से संबद्ध रखने वाले उपबंधों को मूल अधिकार से हटा दिया गया और संपत्ति का अधिकार अब लीगल राइट बना दिया गया, मतलब विधिक अधिकार। और इसको कहाँ डाला है? अनुच्छेद 300 में अमेंड करके इसको 300 का का में डाल दिया गया है। शून्यकाल संसदीय व्यवस्था को किस देश की देन है? शून्यकाल संसदीय व्यवस्था को किस देश की देन है? अमेरिका से ली गई है क्या? ब्रिटेन से, स्विट्जरलैंड से, भारत से, किसी से नहीं ली गई, ये भारत की ही देन है। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद का समय साधारणतः शून्यकाल कहा जाता है। शून्यकाल का यह नाम 1960-70 के प्रारंभिक वर्षों में तब दिया गया जब बिना पूर्व सूचना के अविलंबीय लोक महत्व के विषय उठाने की प्रथा प्रचलित हुई। शून्यकाल भारतीय संसदीय व्यवस्था की देन है, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने निम्न मौलिक अधिकारों में से किसे संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा था? सभी को पता होगा इसका उत्तर। संवैधानिक उपचारों का अधिकार। किसका? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। आर्टिकल कौन सा है ये? थर्टी टू है क्या? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा कहा है। उनके अनुसार यदि मुझसे पूछा जाए कि संविधान में कौन सा अनुच्छेद सबसे महत्वपूर्ण है जिसके बिना यह संविधान शून्य हो जाएगा, तो इसके सिवाय किसी दूसरे का नाम नहीं लूँगा। और ये अनुच्छेद है अनुच्छेद बत्तीस, संविधान की आत्मा, doctor Bhimrao. Question number seven पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के संचित निधि से लिया जाने वाला अनिवार्य व्यय भार नहीं है? ऐसे ऋण जो भारत सरकार को चुकाने हैं ये तो भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं। भारत के निर्वाचन आयोग के सदस्यों के वेतन और पेंशन, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को दी जाने वाली पेंशन और राज्यसभा के उपाध्यक्ष के वेतन भत्ते, ये भी संचित निधि से जाएँगे। राज्यसभा के उपाध्यक्ष के वेतन भत्ते और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को दी जाने वाली पेंशन भी जो है वो भारत की संचित निधि से ही जाती है। अच्छा, ये हाई कोर्ट कहाँ होता है? स्टेट में होता है, तो इसके वेतन भत्ते जो है ना न्यायाधीश के, वो स्टेट की निधि से जाएँगे, लेकिन जो पेंशन है ना, ये बहुत पूछते हैं इसको, ये भारत की संचित निधि से ही जाती है, याद रखिएगा। अजीब बात है ना, जबकि जानी चाहिए किससे, ये स्टेट से जानी चाहिए, लेकिन जाती है ये भारत की संचित निधि से। भारत के निर्वाचन आयोग के सदस्यों के वेतन और पेंशन जो है ये भारत की संचित निधि पर भारत नहीं है, बी है इसका उत्तर। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के खंड तीन के अनुसार निम्नलिखित खर्चे भारत की संचित निधि पर भारित होंगे। ऐसे ऋण जो भारत सरकार को चुकाने हैं, हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को दी जाने वाली पेंशन, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति के तथा लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के वेतन भत्ते। भारत के निर्वाचन आयोग के सदस्यों की पेंशन और वेतन भत्ते भारत की संचित निधि पर भारित नहीं होते। क्वेश्चन नंबर एट है, विधानसभा के विघटन के बाद भी उसका स्पीकर पद पर बना रहता है जब तक वह चाहता है। ऐसा कैसे हो जाएगा? नए अध्यक्ष के चुने जाने तक विधानसभा के विघटन के बाद गठित विधानसभा की पहली बैठक के ठीक पूर्व तक, ये सबसे सटीक है। तो देखिए, विधानसभा अध्यक्ष जब कभी विधानसभा का विघटन हो जाता है तो विधानसभा के पश्चात होने वाले विधानसभा के प्रथम अधिवेशन के ठीक पहले तक अध्यक्ष अपने पद को रिक्त नहीं करेगा। इस प्रकार अध्यक्ष विधानसभा के भंग होने के साथ साथ अपना पद रिक्त नहीं करता, अपितु नई विधानसभा के अधिवेशन के ठीक पहले तक अपने पद पर बना रहता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंध दिए गए हैं? भाग दस में, ग्यारह में, बारह में या तेरह में, बताइए किसमें? भारतीय संविधान के जिस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंध दिए गए हैं उसका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी, भाग ग्यारह। तो भारतीय संविधान के भाग ग्यारह के अध्याय एक में विधायी संबंधों का वर्णन है। क्वेश्चन नंबर दस है, भारतीय संविधान का भाग सोलह संबंधित है, किससे संबंधित है?
प्रशासनिक अभिकरणों से, अखिल भारतीय सेवाओं से, वित्त आयोग से या फिर लोकसभा में अनुसूचित जाति जनजाति के आरक्षण से। भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? बाईस भाग हैं। कितने भाग हैं? बाईस भाग हैं। और जो सोलहवां भाग है वो किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर डी, भारतीय संविधान के भाग सोलह में लोकसभा में अनुसूचित जाति जनजाति से संबंधित आरक्षण का वर्णन है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन सा धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? धर्मनिरपेक्ष का क्या मतलब है? बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया ये शब्द धर्मनिरपेक्ष का मतलब है भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, सारे धर्म उसके लिए बराबर हैं। तो भारतीय संविधान की एक प्रमुख विशेषता भारत में धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना है। भारतीय संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो और उपराष्ट्रपति भी ना हो, तब कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन होगा? कौन होगा बताइए? सिविल सेवा में तो बताया ना ये टेस्ट सीरीज में। राज्यसभा का सभापति, राज्यसभा का उपसभापति नहीं होगा, राज्य भारत का महान्यायवादी नहीं होगा, लोकसभा का स्पीकर नहीं होगा, कौन होगा? सर्वोच्च न्यायालय का चीफ जस्टिस। तो संविधान के अनुच्छेद सत्तर में कहा गया है कि यदि कभी ऐसी स्थिति या परिस्थिति उत्पन्न होती है जब भारत का राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति अपने कर्तव्यों को निर्वहन करने में असमर्थ होते हैं तो भारतीय संसद को उनके कार्यों के संपादन की व्यवस्था करनी होगी। और अनुच्छेद सत्तर के अंतर्गत संसद ने एक बिल पारित किया जिसके अनुसार राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद रिक्त होने पर सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय का उपलब्ध वरिष्ठ न्यायाधीश राष्ट्रपति को राष्ट्रपति के कर्तव्य को सब संपन्न करेगा और निर्वहन करेगा। तो ध्यान रखिए सीक्वेंस, राष्ट्रपति, अगर राष्ट्रपति नहीं है तो कौन आएगा? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति नहीं है तो उपराष्ट्रपति आएगा, उपराष्ट्रपति नहीं है तो कौन आएगा? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। अगर मुख्य न्यायाधीश भी नहीं है तो कोई आया, कौन आएगा? सर्वोच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? मौलिक अधिकार, संविधान की प्रस्तावना, नौवीं अनुसूची या फिर राज्य की नीति के निदेशक सिद्धांत कौन? तो 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था ना 1976, तो संविधान की प्रस्तावना में भी तो जोड़ा गया वो शब्द, बी है इसका उत्तर। तो मूल भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्ष राज्य का वर्णन नहीं था, किंतु बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष या फिर पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया और समाजवादी भी साथ में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है?
भीमराव अंबेडकर का नहीं है। फिर किसका है? ये है के सी विहर का। किसका? के सी विहर, ऑप्शन नंबर डी। तो भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन है, ये किसने कहा था? के सी विहर का कथन है ये। अंतिम प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं। भारतीय संविधान को बनाने हेतु भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? सात, नौ, बारह या पंद्रह? कितने हुए थे? पंद्रह तो हुए नहीं थे, ना सात हुए थे, फिर कितने हुए थे? नौ हुए थे या बारह हुए थे? देखिए बारह अधिवेशन हुए थे। भारतीय संविधान को बनाने हेतु भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी नौ नौ दिसंबर 1946 को हुई तथा इसकी अंतिम बैठक हुई 24 जनवरी 1950 को। और भारतीय संविधान बनाने हेतु भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? बारह अधिवेशन हुए थे। तो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था के पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा कम से कम दो बार तीन बार। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर वन फोर्टी फाइव तक पहुँच सकते हो। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Good night.